एक साइको ने एक लड़की को बेस्मेंट में बन कर दिया है, उसके साथ गेम्स खेल रहा है, क्या हो लड़की उससे बच पाएगी, जो भी चल रहा है, इसके पीछे और एक प्लैनिंग है, हेलो फ्रेंट्स, आज की हमारी मुवी वॉचिंग, यह 2019 की कोरियन थ्रिलर मुवी है, इस मुवी की सिचुएशन तो थ्रिलिंग है ही, पर इसका एन भी अमीजिंग है, एक्स्प्लैनिशन स्टार्ट करने से पहले, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप कोई वीडियो अचा लगता है, तो प्लीज कमेंट और लाइक ज़रूर कर इसे चैनल को सपोर्ट मिलता है, अब बिना किसी देरी के, एक्स्प्लैनिशन स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है, और एक बिल्डिंग का पार्किंग लॉट हम देखते है, इसमें एक लेडखी अपनी गाड़ी में बैठती है, पर उसके गाड़ी में और कोई थ पर यह कौन था यह हमें पता नहीं है, इसके बाद हम देखते हैं, यह ओफिस का डे है, हमारे में क्यरेक्टर का नाम हम सिंडी रखेंगे, सिंडी अपने कोवर्कर पेट के साथ काम पर आती है, पार्किंग लॉट की सिक्यूरिटी जॉन समालता है, जॉन हमारा और एक में पार्किंग लॉट में सिंडी के हाथों से कुछ चीज़े गिर गई थी, तो इसे उठाने के लिए जॉन उसे हेल्प करता है, यह फर्स टैम मिले हैं, और फिर भी जॉन उससे बहुत सारी बाते करता है, वो गहता है कि मैं हमेशा से अकेला था, उसे ब्रदर और सिस्टर न कहता है कि एक वर्क है, जो जल्दी से जल्दी तुम्हें खतम करकर मुझे देना पड़ेगा, यह जो टाइम है, यह क्रिस्मस का है, सिंडी को अपनी बेटी के साथ टाइम स्पेंट करना था, और शायद इस वर्क की वज़े से वो करनी पाएकि, वो इसे टालने की कोशिश करतीए, पर बोस उसे force करता है, सिंडी को अब ज़्यादा काम करना पड़ेगा, तो इसी वज़े से वो बेट पर भी pressure डालती ए, रात में सब ओफिस से चले जाते है, तो सिंडी को अकेले ही काम करना पड़ता है, या उसके साथ उसका बोस भी है, वो दोनों अकेले थे, त वो आ सिंडी के साथ जबरदस्ति करने की कोशिश करता है। सिंडी उसे जड़क कर जल्दी से वहाँ से चली जाती है। बिल्डिंग में हम एक पूड़ा सिक्रूरिटी ओफिसर देख सकते है। पार्किंग के गेट पर सिंडी फिर से जॉन से मिलती है। जॉन केहता है कि तुम बहुत ही हार्ड वर्किंग हो। तुम्हारा इतना इस विल्डिंग में कोई भी काम नहीं करता। सिंडी उसे जाता बात नहीं करती है। उसे एक ट्रिंग देखकर वहाँ से चली जाती है। अगली दिन जब वो फिर से काम पर आती है। तो लिफ्ट में उसका बॉस उसके साथ है। दूसे फिर से उसका वर्क कंप्रीट करने के लिए बोलता है। सिंडी केती है तुम्हें तुम्हेरा वर्क मिल जाएगा और तुम्हें मुझे सौरी कहना पड़ेगा। बॉस कहता है मैं तुम्हें सौरी नहीं बोलने वाला। सिंडी की कोवर्क कर बेट जब प्रेक लेने के लिए स्टेस तक आती है। तब वहां हम देख सकते हैं कि जॉन और सिंडी का बॉस यह दोनों बात कर रहे है। पार्किंग लॉट में भी एक कुछ बात कर रहे थे। यह चल क्या रहा है कि हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत रात हो जाती है। सिंडी और बेट इन दोनों को यही काम करना पड़ता है। सिंडी को बेट के लिए बुरा लगता है तो कहती है कि आगे का मैं समालूंगी। तुम्हें अगर घर जाना होगा तो तुम जा सकती हो। बेट भी बहुत खुश हो कर वहाँ से चली जाती है। पैरलल में हम देख सकते हैं कि जान पूरी पारकिंग के कैमेरे सेट करता है। सब डोर्स को लॉक कर देता है। थोड़ी देर में सिंडी भी अपना काम खतम कर दिया। पारकिंग लॉट में उसकी गाड़ी के नीचे जरा वाटर था। उपर से इलेक्टिसिटी का तार कट गया था। जब उसने गाड़ी अनलॉक की तब उसे जरा शौक लगा और वो बेहोश होके। जब उसे होश आता है तो जॉन के ऑफिस में है। वो अपने कपड़े देखती है तो वो भी बदल चुके है। ज़ौन कहता है कि वरी मत करो मैंने कुछ भी देखा नहीं तुम्हारे कपड़े गिले हो गए थे इसलिए मैंने उन्हें बदल दिया। सिंडी डर कही थी और अपनी गाड़ी की चावी ढूंड रही थी। ज़ौन भी उसे वो दे देता है। वो फिर गाड़ी स्टार्ट करने के कोशिश करती है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ज़ौन उसके पास आता है और कहता है कि मुझे पता था कि यह स्टार्ट नहीं होगी। मैंने एक टोटरक को बुला लिया है वो जल्द यहां आ जाएगी है तब तक तुम मेरे ओफिस में बैट कर सकती हो सिंडी को उसके शूज नहीं मिल रहे थे तो बेरफोट अपने गाड़ी में बैट गई थी जॉन ने अब उसके ड्रेस से मैचिंग शूज लाए हुए है अपने ओफिस में जॉन सिंडी के लिए डिनर सर्व करता है डिनर के लिए कुछ स्वीट भी चाहिए तो उसने एक रैबिट केक लाया है सिंडी एक केक देखकर सप्राइस्ट होती है क्योंकि अपनी बैटी के लिए भी वो यही केक ले जाने वाली थी इसका मतलब है जॉन सिंडी के प्राइविट लाइफ में भी नज़र रख रहा है सिंडी जॉन से बुछती है यह तुम्हारे पास मेरे सैस के कपड़े कैसे थे जॉन कहता है कि है मेरी गर्ड्फरेंड के है जो होने वाली है यह सिंडी को बहुत ही क्रीपी लगता है वो फिर उसके साथ सेलफी लेना चाहता है सेलफी लेते वग सिंडी के नेक पर वो हाथ रखता है इससे सिंडी डिस्टाब हो जाती है उसे अभी के अभी यहाँ से जाना है जॉन उसे रुकने के लिए मनाने की कुशिश करता है पर वो नहीं मानती वो बाहर निकलती है और डोर तक आती है तब सब डोर बंध है बिले में और भी कुछ डोर थे जिसे जाकर जॉन बंध कर कराता है सिंडी फिर से जॉन के ऑफिस तक पहुचती है तो जॉन वहाँ नहीं है वहाँ उसकी डस्बेन पर उसकी नजर जाती है अर्लियर पार्किंग लॉट में सिंडी की कुछ चीज़े गिर गई थी इसमें उसकी लिपस्टिक भी थी ये लिपस्टिक जॉन ने समाल कर रखी है सिंडी अपने गार्बेज में भी जो भी चीज़े फेकती है ये सब जॉन के पास है ये सब देखकर वो बहुत डर जाती है जल्दी से पुलिस को कॉल करने की कोशिश करती है पर लाइन भी कटी हुई है उफिस में उसे बहुत सारी कीज़ दिख रही है इसमें से एक वो निकाल लेती है सिंडी ने कैमेरे चेक किये तो उसके खुट के घर में भी जॉन ने कैमेरा लगाया हुआ है उसके घर में क्या क्या जलता है ये सब वो देख सकता है वो अब यहाँ से निकल ही रही थी तभी जॉन वहाँ जाता है जॉन गहता है कि तुमने तो सब कुछ देख लिया सिंडी उसे गिड़गिडाती है ये प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो और जॉन मानता नहीं ये जॉन की दमकी थी कि उसकी डॉटर को मार डालेगा अब वो जो भी कहेगा वो सब सिंडी को मानना पड़ेगा वो फ Надо सिंडी को गाड़ी में बिठाता है उसे कहता है कि मुझे मेलोड्रामाटीक मुविस पसं है लड़की लड़के को misunderstand करती है और उसके बाद उसके प्यार में पढ़ती है इस तरह की storyline उसे पसंद है यानि John को लगता है कि अब Cindy उसे resist कर रही है पर बाद में उसके प्यार में पढ़ जाएगी अब हम देख सकते हैं कि गाड़ी के सामने सिंडी का बॉस और बेथ यह दोनो है जॉन फासली गाड़ी चलाता है और इन दोनों को कुचल देने वाला था पर गाड़ी स्टॉप करदेता है सिंडी उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है पर फिर भी ये गेम वो खिलता रहता है जॉन उसे कहता है ये दोनों तुम्हें बहुत तंग करते थे अब मैं इन दोनों को मार डालने वाला हो सिंडी उसे मना करती है ये मत करो वो फिर एक गेम स्टार्ट करता है वो कहता है इन दोनों में से एक कोई मरने वाला है अब तुम्हें डिसाइड करना है कि मैं किसको मारूंगा सिंडी डिसाइड नहीं कर पाती तो जॉन खुद डिसाइड कर लेता है कि वो बॉस को मारेगा बेस्बॉल की बैट से वो बॉस को मार डालता है बैट अभी भी जिन्दा है वो उसे फ्री करता है और कहता है अगर तुम मुझे फिर से दिखी तो तुम्हें में मार डालूँगा जैसे हमें पता है कि पूरी पार्किंग बंद है और वो बेथ को हंट करकर मारेगा जौन जब ये सब कर रहा था तभी सिंडी काड़ी से बाहर निकलकर वासे भागने लगती है पार्किंग लॉट में सिंडी और बेथ फिर से मिलती है बेथ बहुती डर चुकी है उसे रखता है कि वो मर जाएगी सिंडी उसे confidence देती है कहती है हम कभी भी नहीं मरने वाले सिंडी के पास जो चावी थे ये लेकर वो जल्दी से गेट खुलना चाते है पर चावी नीचे गिर जाती है चावी अंडरग्राउंड चली गई तो वो उसे रिच नहीं कर सकते है बेथ को फिर सिंडी एक लॉकर में छुपा देती है वो खुद पार्किंग लॉट में जॉन पर नजर रखती है जॉन फिर अपने ओफिस में आता है उसके कपड़े खुण से भरे होए تھे चेंज करकर सब कैमेरिस देखता है सिंडी सब कैमेरिस से छुपकर लिफ्ट में पहुंच आती है वो ऊपर जा रही थी तब लिप्ट बन होती है फिर वो नोटीस करती है कि लिफ्ट में भी एक कैमेरा था जॉन उसे देख रहा था और उसने लिफ्ट बन कर दिये जॉन सिंडी के पास आकर उसे ले जा सकता है पर सिंडी एक ट्रिक लगा दिये लिफ्ट के दर्वाजे में एक चीज फसा देती है जिसे लिफ्ट उपर या नीचे कही भी ना जाए जॉन उसे कहता है तुम मेरी फिलिंग्स को समझती क्यों नहीं ये इतना हाड नहीं होना चाहिए था वो CCTV कैमेरेज चेक कर रहा था तब बेट कहा है तो उसे पता चल गया वो उसे पकड़ कर ओफिस में लाता है सिंडी से कहता है अगर तुम बाहर नहीं आई तो बेट को में मार डालूँगा सिंडी के पास फिर कोई option नहीं था वो ऑफिस में आ जाती है ऑफिस में आने के बाद वो आप बेट नहीं है जॉन कहता है मैंने उसे छोड़ दिया है वो भरी मत करो अब हम देखते हैं कि सिंडी जॉन से सही से बात करने लगती है वो गयती है कि तुम मुझे like करते हो तुम मुझे एसे हद कड़ी में क्यों बन कर रखा है जिप लीज यहां से बाहर निकालो तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ डिनर करो तो हम कर सकते हैं उसके बेर पर चोटाई थी जॉन को देखने के लिए कहती है जॉन युँ उन देख रहा था तबी सिंडी अपनी परसमें से एक स्प्रे निकाल कर उसके आख में डाल देती है ओफिस में एक फिजबॉल भी था जो उठा कर उसके सर में डाल देती है जल्दी से वहाँ से भाग कर गेट तक बोशती है वो पुलिस को कॉल कर रही थी पर ये पार्किंग है तो उसे रेंच नहीं आती है वो हाथ आगे करकर कॉल लगा भी देती है पर वो क्या कह रही थी ये पुलिस सुन ही नहीं पाते उसके हाथ से ये मूबाइल भी फिसल जाता है वो अपना मूबाइल उठाने की फिर से कोशिश कर रही थी तभी उससे कुछ आवाज सुने देती है स्टीट में से एक ड्रंक आदमी जा रहा था उससे वो आवाज लगा दिया ये फोन वो उठा लेता है इसके पैरलल में हम देखते है जॉन को अब होश आ चुका है सिंडी ने जो भी किया ये देखकर अब वो हर्ट है वो कहता है कि मैं मेलो ड्रामेटिक मूवी बनाना चाहता था पर अब ये मूवी होरर बन जाएगी ड्रंक आदमी सिंडी के पास था उसे समझा रही थी कि पुलीस को कॉल करो पचानक से जॉन जब सिंडी की पीच्छा आता है तो हमें पता चलता है कि आदमी टरंक था ही नहीं सिंडी का फोन लेकर वहाँ से हो चला जाता है इस सिंडी का कॉल गया था इसलिए वो चेक करने के लिए वहाँ पोच गए सिंडी गाड़ी से आवाच कर सकती है इसलिए जॉन पूरी पार्किंग में म्यूजिक चलाता है यह पुलिस सब चेक करते है सिंडी डिक्की से आवाच कर रही थी पर म्यूजिक में उन्हें कुछ भी सुनाय नहीं दिया पुलिस यहाँ से चले जाने से पहले सिंडी बहुत ट्राय करती है कि वो इस डिक्की से बाहर निकल पाए फाइनली डिक्की खुल जाती है पर उसे लेट हो गया था पुलिस ओल्डी वहाँ से चली गई है वो वहाँ से भागने की कुशिश करती है पर जॉन उसे पकड़ लेता है वो अब बहुत गुस्सा है वह गयता है कि शायद तुम मेरी गर्फरेंट नहीं बन सकती वो सिंडी को मार ही डालने वाला था पर ओल्ड सिंडी को बचा लेता है सिंडी को चावी देता है ओल्ड ओफिसर और जॉन इन दोनों में अब फाइट होने लगती है सिंडी भागते भागते गेट तक पोच्छती है वो उसे उपन करने ही वाली थी तभी उसके हाथ से चावी को ले लेता है हम देखते हैं तो सिंडी का ये बॉस है जिसे हमने मुवी में फर्सली देखा था कि जॉन ने उसे मार डाला था वो कहता है क्या मरे हुए आदमी को देखकर तुम सप्राइस्ट हो यह हसने लगता है कहता है क्या हमने ये सब नाटक किया था जो केम जॉन सिंडी के साथ खेल रहा है इसमें सिंडी का बॉस भी शामिल है सिंडी पूछती है क्या ये सब जोख है तो बॉस कहता है तुम्हारे लिए नहीं हम तुम्हारे साथ ही ये सब कर रहे है यह सुनकर सिंडी चल्दी से वहाँ से भाग जाती है बॉस को सिंडी के गारी के पास आवाज आती है वहाँ जाकर वो चेक करता है तो सिंडी उसके पीछे खड़ी है आग बुजाने के लिए बिल्लिंग में वाटर पाइक थे जो अब सिंडी के पास है पानी के फोस से वो बॉस को इंजूर कर देती है जैसे हमने पहले भी देखा था कि सिंडी के गाड़ी के उपर वायर शॉर्ट सरकिट है वायर की वज़े से उसे करण लग कर वो भी नीची गिर जाता है बॉस वेहोश था जॉन फिर थोड़ी देर में सिक्रिटी ओफिसर को मार कर वहाँ पहुचा उसने बॉस कोटा है बॉस अब बहुत ही गुस्सा है वह गयता है कि अब मैं उसे मार डालूँगा जॉन यह नहीं चाहता जो भी वो गेम खेल रहा है इसे वो मेलोड्रेमेडिक बनाना चाहता है सिंडी को कुछ हो यह वो नहीं चाहता बॉस वर गुसा होकर वो इसे मार डालता है सिंडी भागते भागते फिर से जॉन के ऑफिस में आती है यूँकि हर डोर कीकी उसे ऑफिस में है सिंडी के लेक पर चोट आई थी उससे खुन बह रहा था इस खुन को ट्रेस करते हैं जॉन भी ओफिस में बहुचता है एक लॉकर के बाहर से उसे लगता है इसके अंदर सिंडी है वो उपन करता है पर सिंडी उसके पीछे ही खड़ी है वो उसे चाप को मारने के कोशिश करती है और फेल हो जाती है यहां लॉकर के पास हम बेट की डेट बोड़ी भी देख सकते हैं जॉन ने सिंडी से कहा था कि मैंने बेट को छोड़ दिया है पर एक्च्वल में उसने उसे मार डाला था अब यह सिंडी को भी मारने लगता है वो मर रही थी पर उसके हाथ में उसका शू आ गया यह जोर से उसने जॉन के सर में मारा और जॉन भेहोश हो गया बाहर निकलने के लिए उसने एक गाड़ी स्टार्ट की वो निकल नहीं वाली थी पर जॉन ने अपनी गाड़ी उसकी गाड़ी से टक्रा दी यह तोनों फिर एक दुसरे की आमने सामने आ गया जैसे हमने बहुत सारी बॉलिओर मूविज में देखा है कि एक की डारेक्शन में दोनों गाड़ी चलाते है इसी तरीके सी यह भी चलाते है लास्ट मुमेंट में गाड़ी का डारिक्षिन चेंज करकर इन दुनों का एक्सिडेंट हो जाता है इस एक्सिडेंट में जॉन को कुछ ज्यादा चोट नहीं आई पर सिंधी अपनी गाड़ी में उट नहीं रही सिंडी के पास वाता है और उसे गुडबाय खेता है अब वो उसे चाकू से मार ही डालने वाला था पर सिगरेट बर्नर से उसने जॉन को छोट लगा दी वो भाग रही थी पर फिर भी जॉन ने उसे जाने नहीं दिया सिंडी ने एक चाक को जॉन की पेट में डाला उसने कहा कि अब तुम किसी को भी हट नहीं कर सकते जॉन कहता है कि अभी भी मैं बच सकता हूँ और भी लोग को हट कर सकता हूँ अब वो अपना इचाकू लेक कर खुद को मार डालता है सिंडी फिर पारकिंग लॉट से बाहर निकल गए अब इस मूवी का ट्वीस्ट आता है यह जो सब चल रहा था यह सब रेकॉर्ड हो रहा था जिस डंक आदमी को हमने मूवी में देखा था यही इनका बॉस है यह मूवी अब रेकॉर्ड हो चुकी है पारकिंग लॉट में सब डेड़ बॉडिस पड़ी हुई है अब यह सब साफ किया जाएगा किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा जब हम मूवी में देखते है तो जॉन कहता है कि मुझे मेलो ड्रामेटिक मूवी बनानी थी कुछ होरर नहीं इसका मतलब अब हमें पता चला है जॉन एक्चुल में सिंडी से पैयर करता था वो उसके साथ गेम्स तो खेल रहा था और उससे मारना नहीं चाहता था लास्ट में जब उससे पता चला कि सिंडी माने की नहीं तो अपने आपको ही उसने मार डाला जो भी लोग इस गेम के पीछे थे यह सब एविडेंस मिटा देते हैं इनमें डिसकेशन होती है कि सिंडी का क्या किया जाए इनका बॉस कहता है कि इस सिचुएशन को वो समाल सकता है सिंडी अफ्री है पर इस इंसिडेंट के बारे में वो किसी से भी बात नहीं करती है हमें एक इलिगल वेबसाइट दिखाई जाती है जहाँ पर यह मूवी सेल होती है यह जो इंसिडेंट हुआ था यही खतम नहीं होगा इसके बीचे बहुत सारे लोग है और यह बहुत बड़ा प्लैन है इसी तरी के से मुवी एंडो साथी